भंडार टीवी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मुफ्त है। सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकॉन को दबाएं हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, भंडार टीवी के इस नए एपिसोड में आप सभी का फिर से स्वागत है दोस्तों। और आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसा नुस्खा जो कि एक ही दिन में आपका गोरापन इतना बढ़ा देगा कि लोग देखते रह जाएंगे। दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंत में मैं आपको एक ऐसी जबरदस्त टिप देने वाला हूं जो कि इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट और एफिशिएंट है इस nuskhe को और भी ज्यादा इफेक्टिव बनाने में कि आप सोच भी नहीं सकते। दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए। यहां जो हम चीजें इस्तेमाल करेंगे वो इतनी ज्यादा साधारण साथ ही साथ सरल है कि आप नहीं जानते होंगे। दोस्तों, कई लोगों ने आपको अपनी अपनी राय देते हैं, कई लोग बताते हैं कुछ कुछ नुस्खों के बारे में। इंटरनेट पर अगर आप सर्च करेंगे तो आपको ऐसी हजारों लाखों वीडियोस मिल जाएंगी जो कि आपको दावा करेंगी, बताएंगी कि आप गोरापन कैसे बढ़ा सकते हैं। लेकिन जो मैं आज आपको टिप देने वाला हूं दोस्तों, ये टिप है तो आसान, साथ ही साथ बहुत ही एफिशिएंट और इफेक्टिव भी है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। यहाँ जो हम चीजें इस्तेमाल करेंगे दोस्तों और आपके सामने जो नुस्खा बना करके आपको दिखाएंगे वो बहुत ही इफेक्टिव है। इसलिए आप इस nuskhe को सीरियसली लीजिएगा और अप्लाई करके अपने ऊपर देखिएगा। और मेरा दावा है दोस्तों कि आप एक महीने के बाद आकर के कमेंट जरूर करेंगे कि सर मेरा स्किन गोरा हो गया। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए और चलिए हम बनाते हैं वो जबरदस्त नुस्खा जो कि आपके चेहरे को गोरा कर देगा। इसको करने के लिए आपको जो है सबसे पहले कटोरी और चम्मच ले लेना है। ये ले लेने के बाद दोस्तों आपको जो है यहां इस्तेमाल करना होगा दही का। जी हाँ दोस्तों, हम आज बताने वाले हैं आपको ऐसा नुस्खा जो दही से बनेगा। आपको इस दही में कुछ और चीजें भी इस्तेमाल करनी होंगी और साथ ही साथ इस वीडियो को देखते रहिए क्योंकि इस वीडियो के एंड में आपको इसे और भी ज्यादा इफेक्टिव बनाने का एक और जबरदस्त टिप मिलने वाला है। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा कि आपको दही ले लेना है। दही की आपको मात्रा कितनी लेनी है ये मैं आपको बताता हूं। दही का इस्तेमाल अगर आप चाहें तो शरीर पे भी कर सकते हैं, शरीर पे भी अपना उतना ही असर दिखाता है जितना चेहरे पर। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको मात्रा लेनी होगी दही की उतनी जितनी आपको जो है अपने चेहरे पर इस्तेमाल करना है। लगभग मैं यहाँ जो है इसकी 4 चम्मच ले रहा हूं। 4 चम्मच जो है मैंने दही की ले ली है। आप देख सकते हैं यह है दही और इसकी जो है मैंने 4 चम्मच ले ली है। अब मैं आपको बताने वाला हूं आपको इसमें और क्या मिलाना होगा। यहां पर आपको दोस्तों मिलाना होगा नींबू। जी हाँ, ये है नींबू जो कि हम यहां आज इस्तेमाल करेंगे।
नींबू हमारे चेहरे को दोस्तों बहुत ही ज्यादा ग्लो देता है, साथ ही साथ ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है हमारे चेहरे के पोर्स को साफ करने में। अगर आपका चेहरा डल रहता है, आपकी स्किन ड्राई है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव रहेगा। आपको क्या करना होगा दोस्तों, लगभग इतना जो है आपको नींबू लेकर के आपको 4 चम्मच दही में डाल देने हैं। आप चाहें तो नींबू को सेपरेटली अलग भी जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी उतना ही ज्यादा फायदेमंद रहेगा। लेकिन मैं आपको कहूंगा कि अगर आप कर रहे हैं तो आप जो है इसे साथ ही साथ बनाइए। तो इसे बनाना तो वैसे बहुत आसान है दोस्तों। अब यहाँ जो है आपको एक और चीज इस्तेमाल करनी होगी, तो चलिए हम जो है उस चीज को भी यहाँ मिला देते हैं। अब जो यहाँ हम तीसरी चीज इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो है हल्दी। आप इसकी मात्रा देख सकते हैं दोस्तों, मैंने कितना हल्दी इस्तेमाल किया है। आपको इतनी हल्दी लेकर के इसमें डाल देने हैं और उसके बाद आपको इस मिश्रण को बड़ी अच्छी तरीके से मिला लेना है। अच्छी तरीके से इसे आप मिलाइए। अगर आप दही का इस्तेमाल अपने चेहरे पर करते हैं दोस्तों तो यह आपके चेहरे को मॉइस्चराइज करता है और दही वैसे ही हमारे चेहरे के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। और इसमें हमने हल्दी का भी इस्तेमाल किया है जो कि हमारे रंग को निखारेगा। और यहाँ हमने, जैसा कि मैंने बताया, नींबू का इस्तेमाल किया जो कि हमारे पोर्स को साफ करेगा। आप चाहें तो यहाँ सेपरेटली जो है नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नींबू के इस्तेमाल के लिए आपको जो है आधा कटा नींबू लेकर के अपने चेहरे पर स्क्रब करना होगा और मात्र 15 मिनट के लिए आपको अपने चेहरे को उससे स्क्रब करके रखना होगा और उसके बाद ठंडे पानी से धो करके तौलिए से चेहरे को पोंछ करके आप इस nuskhe को लगा सकते हैं। यह भी बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव रहेगा दोस्तों और बहुत ही ज्यादा ग्लो देगा आपको। अब आप जो है इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे मैं बताता हूं आपको। इसके इस्तेमाल के लिए आपको जो है हर दूसरे दिन इसका इस्तेमाल करना है। मतलब जैसे कि अगर आप इसका इस्तेमाल सोमवार को करते हैं तो इसका दूसरा इस्तेमाल बुधवार को होगा। ऐसे ही करके हर दूसरे दिन आपको जो है इसका इस्तेमाल करना है। आप मात्र एक महीने ऐसा करके देखिए दोस्तों और आपको ऐसा गजब का रिजल्ट मिलेगा आपके चेहरे में कि आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। अब दोस्तों मैं आपसे शेयर करने वाला हूं वो टिप जो कि इसे और भी ज्यादा इफेक्टिव बना देगी। अब यहां आपको करना क्या होगा दोस्तों ये मैं बताता हूं। अगर आप इसको और भी ज्यादा इफेक्टिव बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा। इसके लिए आपको जो है कच्चा दूध, जी हां दोस्तों, आपको कच्चा दूध का इस्तेमाल करना होगा। कच्चे दूध को लेकर के आपको सवेरे इसे लगाने से पहले अपने चेहरे को गर्म पानी मतलब गुनगुने पानी से धो लेना है। तौलिए से पोंछ लीजिएगा। उसके बाद कच्चे दूध को लेकर के अपने चेहरे पर मलिएगा। लगभग उसे अपने चेहरे पर तब तक रहने दीजिएगा जब तक वो दूध सूख नहीं जाता। जैसे ही दूध सूख जाए उसके बाद जो है आप नमक, जो हम खाने का नमक इस्तेमाल करते हैं, आपको थोड़ी सी मात्रा लेकर के उसमें थोड़ा सा नारियल का तेल या तो फिर ऑलिव ऑयल मिला करके अपने चेहरे पर लगा लेना है। और ऐसा करने के बाद आप लगभग 15 मिनट के बाद अपने चेहरे को धो लीजिएगा।
ऐसा अगर आप करते हैं हर दूसरे दिन और इस nuskhe का प्रयोग करते हैं तो आपको ऐसा गजब का रिजल्ट मिलेगा दोस्तों कि आप खुद देखकर अचंभित रह जाएंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की जानकारी, आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स पर लिख करके बताइए। इस प्रकार की वीडियोस मैं रोजाना दोपहर 12 बजे और शाम को 5 बजे लेकर के आता हूं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाजू के बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आप हमारी नई वीडियो मिस ना कर पाएं। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।